हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम गेल के बायबैक के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको गेल का ये जो बायबैक का अपडेट है, इसके बाद इस स्टॉक को बाय करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे जो गेल की आज बोर्ड मीटिंग हुई है जिसमें उन्होंने अप्रूव कर दिया है, यहाँ पे 1082 करोड़ का ये बायबैक होने वाला है और एक शेयर पे यहाँ पे जो कंपनी है वो 190 रुपीज देने वाली है। तो देखिए, ये जो 1082 करोड़ का जो बाईबैक है, जिसमें से अगर हम देखेंगे लगभग 500 से 550 करोड़ का जो अमाउंट रहेगा वो यहाँ पे गवर्नमेंट के पास जाएगा, यानी कि गवर्नमेंट भी अपने शेयर्स बाईबैक में देगी। और जो बाकी का लगभग 500 करोड़ का जो बाईबैक रहेगा वो जो जनरल पब्लिक हो गया, एफआईआई और डीआईएस के पास जो शेयर्स है, तो उसमें लगभग 500 से 550 करोड़ ये कंपनी देने वाली है। और अगर इस बाईबैक की अगर हम बात करेंगे तो देखिए अराउंड अभी सेवेंटी हाँ सेवेंटी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे लगभग एक से डेढ़ परसेंट का यहाँ पे ये बाईबैक का कंपनी का एक से डेढ़ परसेंट का बाईबैक ये कंपनी लेकर आ रही है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो 190 रुपीज़ के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो अराउंड 30 परसेंट के प्रीमियम पे ये बाईबैक आ रहा है, तो कि अराउंड 150 रुपीज़ के लगभग अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो वहाँ पे 25 से 30 परसेंट के प्रीमियम पे ये बाईबैक आ रहा है। हाँ सॉरी हाँ थर्टी फाइव रुपीज़ का प्रीमियम है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो अराउंड 20 से 25 परसेंट के प्रीमियम पे ये बाईबैक आ रहा है। तो क्या आपको इस स्टॉक को बाय करना चाहिए? तो देखिए, एक से डेढ़ परसेंट का बाईबैक है तो इतना बड़ा कुछ बाईबैक नहीं है। मतलब अगर आपके पास हंड्रेड शेयर्स हैं तो उसमें से अगर जो जो बाईबैक है अगर ओवर सब्सक्राइब हो जाता है तो वहाँ पे आपके दो से तीन शेयर्स ही लिए जाएंगे। तो यानी कि अगर आप लगभग अगर हम देखेंगे तो हंड्रेड शेयर्स के हिसाब से लगभग अगर आप पंद्रह हज़ार के शेयर्स खरीदते हो तो वहाँ पर आपके तीन सौ या साढ़े चार सौ रुपये के शेयर्स ही जाएंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ऐसा लगता है कि कभी-कभी बाईबैक का प्राइस भी नहीं आता है। अभी अगर हम देखेंगे हाँ जो टीसीएस का बाईबैक हुआ है लगभग साढ़े चार हज़ार रुपये के लगभग उसका बाईबैक हुआ है और अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है तीन हज़ार सात सौ रुपये का। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो इस बाईबैक पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से बाय नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आपको फंडामेंटली ये कंपनी अच्छी लगती है तो डेफिनेटली आपने ये इन्वेस्ट करना चाहिए। और वहाँ पर अगर आपके पास अच्छे खासे शेयर्स हो, आपको लगता है कि मैं वन नाइन्टी रुपीज़ पे बाईबैक में स्टॉक दे देता हूँ, अगर मार्केट में प्राइस कम रहेगा तो मैं वहाँ से बाय कर लूँगा, तो वैसी स्ट्रेटेजी कर सकते हो। लेकिन सिर्फ बाईबैक के लिए बाय करना मेरे ख्याल से गलत हो सकता है। तो दोस्तों, मैं होप करता हूं कि गेल के बाईबैक के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.